नमस्कार, मी विशाल परदेशी. यानंतर बुलु-, बुलेटिनच्या सुरुवातीला थेट जाऊयात औरंगाबादमध्ये. औरंगाबादमध्ये संत समागम सोहळा सुरू आहे, तिथं मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे बोलतात.
पारिवारिक परिवार के जैसा एक कुटुंब जैसा रिश्ता हमेशा रहा है। और मैं यही कहूँगा कि ये मिशन के सेवादार निष्काम भाव से सेवा करते हैं, कुछ मिलेगा ये भावना उनके दिल में नहीं रहती है, देने की भावना रहती है, योगदान देने का काम, ये सब हमारे भावक जो है ये निश-, सेवादार पूरी उनका हर समय कोई भी आपदा आती है तो योगदान हमेशा दिखाई पड़ता है। यह भी अपने आप में बड़ी बात है। और हम लोग भी ऐसे ही हमारी सरकार में लोगों के लिए जितना भी अच्छा निर्णय लेना है वो लेने की कोशिश करते हैं। और आप सभी लोगों के संतों का आशीर्वाद, प्रेरणा, ये भी हमारे लिए, हमारे को, हमारे कार्य को प्रेरणा देने के लिए बहुत ही ज़रूरी होती है। और इसलिए मैं आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। आपका महाराष्ट्र की धरती पर फिर एक बार स्वागत करता हूँ। हमारे, मुझे पता है अभी तो मैं छः महीने पहले मुख्यमंत्री बन गया, लेकिन जब मैं विधायक था तो थाने शहर में जो मेरा चुनाव क्षेत्र है, ये निरंकारी संत निरंकारी मिशन के बहुत लोग हैं वहाँ पर, मुझे हमेशा मिलते रहते हैं वहाँ पर, और कई कार्यक्रम में मैं अवश्य जाता रहता था। अभी तो महाराष्ट्र में आपने इतना बड़ा सत्संग, इतना बड़ा समागम यहाँ पर आयोजित किया है। और ये देखिए, इतनी बड़ी संख्या में आने के बावजूद भी एक अनुशासन यहाँ दिखाई पड़ता है। सगळ्यांमध्ये एक शिस्त पाहायला मिळते आणि म्हणून खऱ्या अर्थाने मी पुन्हा एकदा आपल्याला सगळ्यांना मनापासून धन्यवाद देतो। आणि फिर एक बार आपका ऐसा ही भव्य, ऐसा विशाल समागम महाराष्ट्र में हो जाए, तब भी हम लोग फिर एक मिलेंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। प्रेमाने बोला,
धन निरंकार जी, धन निरंकार जी।
प्यार से बोलो, धन।
सत्संग जी प्रेमाने बोला सद्गुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय.
औरंगाबादमध्ये संत समागम सोहळा सुरू आहे. मोठ्या प्रमाणात या सोहळ्याशी संबंधित भक्त परिवार तिथे उपस्थित आहे आणि आज या सोहळ्याकरता म्हणून मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यांनी विशेष उपस्थिती लावली आणि यावेळी समाजात शांतता नांगा नांदावी आणि त्याचबरोबर संस्कृती जपावी या दृष्टीने म्हणून संतांनी काम केलेलं आहे आणि हा भक्त परिवार त्या दृष्टीने पुढे वाटचाल करतोय असं म्हणत त्यांनी सगळ्यांचं कौतुक केलेलं आहे आणि शुभेच्छा त्यांना व्यक्त केलेल्या आहेत.